So what's cracking SPS Cars family, how are you guys? Welcome back to my channel SPS Cars. And I'm SHIVEN PRATAP SINGH and I'm back again with my another fresh video. और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे related to the Maruti Suzuki Brezza. Well, Maruti Suzuki Vitara Brezza अब ये नहीं कहलाएगी, ओनली Brezza, और ये बहुत जल्दी इंडिया में लॉन्च होगी। एंड अगर आप भी प्लान कर रहे हैं या वेट कर रहे हैं इसके लिए, या आपने कुछ दिन तक वेट किया, आप सोच रहे हैं कि किसी और कार के लिए चले जाएंगे, अभी तक लॉन्च नहीं हुई, तो आप गलती कर रहे हैं। इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, क्योंकि मेरी लास्ट वीडियो में मैंने बहुत डिटेल्स दी थी। अब उस वीडियो से लेकर आज तक की जो डेट है उसमें बहुत सारी अपडेट्स आई हैं इस कार से रिलेटेड, जो कि आज की इस वीडियो में मैं बताऊंगा। सो इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। बस वीडियो को स्टार्ट करते हैं उससे पहले कुछ कहना है कि अगर आपको भी समझ में नहीं आता कौन सी कार कौन सी बाइक आपको परचेज करनी चाहिए, so no need to worry guys, your car buying guide is here. Just आप मेरी वेबसाइट पे जाएं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, कंसल्टेंसी फॉर्म आपके सामने ओपन होगा, उसको जो है पूरा फिल करें। अपना जो ये जो है पेड सर्विस है, तो आप जो है कोई भी एक प्लान अपने अकॉर्डिंग चूज करें एंड सबमिट कर दें फॉर्म। बाकी मेरी टीम जो है आपको पेमेंट मेथड बताएगी एंड मेरी टीम ही कनेक्ट करेगी आपसे और हेल्प करेगी to choose the best car bike for your family in your budget. Now let's begin our video, let's talk about the upcoming Maruti Brezza. So let's go. So guys, बात करते हैं मारुति सुजुकी Brezza से रिलेटेड, बट उससे पहले कुछ बताना है कि मारुति सुजुकी जो है बहुत ज़्यादा एक्टिव है इन इंडिया। लाइक अभी मैं बात करता हूँ तो न्यू एज बलेनो आ चुकी है, अपडेटेड वैगनआर लॉन्च की है उन्होंने, और फिर अभी जो टेस्टिंग में Brezza तो चल ही रही है, बाकी आपकी जो है Ertiga facelift and the XL6 का भी फेसलिफ्ट टेस्ट हो रहा है। तो मारुति सुजुकी बहुत एक्टिव है और बाकी डिज़ायर का SCNG model भी लॉन्च हो चुका है इंडिया में। तो इस मामले में अगर बात करता हूँ ना, जो कैप्चरिंग है मारुति सुजुकी की वो बहुत एक्टिव हो रही है, और ना सिर्फ अब वो कार प्रोवाइड कर रही है बल्कि आपको फीचर्स एक्स्ट्रा में दे रही है। और जैसे कि हम एग्जांपल में ले सकते हैं बलेनो का जो पूरी फीचर लिस्ट है, थोड़ी सी बिल्ड में थोड़ी सी बेटर हुई है मारुति सुजुकी, तो वो बहुत अच्छी पार्ट है। अगर बलेनो की स्पेसिफिकेशन देखनी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप देख सकते हैं हमारी वेबसाइट पे जाके। बाकी अभी बात करते हैं कि अपकमिंग मारुति सुजुकी Brezza से आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अगर आप भी वेट कर रहे हैं तो आपका वेट करना कितना वैल्यूबल रहेगा आज की इस वीडियो में वो बताता हूँ। तो सबसे पहले तो बात करते हैं कि एक्सटीरियर में क्या क्या आपको चेंजेस देखने को मिलेंगे। वेल, एक्सटीरियर में इतना बड़ा चेंज नहीं है एंड ये भी बता देता हूँ कि कार अभी तक रिवील नहीं हुई है, सिर्फ टेस्टिंग करते हुए ही स्पॉट की गई है, तो इमेजेस बहुत कम है एंड उसी को मैं रिपीट करके शोकेस करूंगा और कोशिश करूंगा कि मैं बहुत अच्छा प्रेजेंटेशन आपको दे सकूं। बाकी अभी बात करते हैं तो मारुति सुजुकी Brezza का जो ये फेसलिफ्ट होने वाला है, इसमें आपको इतना बड़ा रीडिज़ाइन ही देखने को मिलेगा माइनर चेंजेस में। लाइक आपको रीडिज़ाइन LED projector headlamp देखने को मिलेगा with a new sort of आपको ग्रिल देखने को मिलेगा। और फिर बात करते हैं तो रीडिज़ाइन बम्पर होगा फ्रंट में, रियर में, रियर टेल लाइट्स भी थोड़ी बहुत अपडेट की जाएंगी, उसमें LED tail lamps होगा। और जो Brezza की बैजिंग होगी अब वो देखने को मिलेगी, ना कि आपको vitara brezza का जो एक chrome sort of rear tail gate पे देखने को मिलता है, वैसा कुछ नहीं होगा। Brezza वहाँ पे पूरा माउंटेड होगा Brezza का नेम, तो ये चीज़ बहुत अच्छी है।
और अब ये जो सब 4 मीटर SUV है, जो हमारी पूरा सेगमेंट है, इसमें ब्रेजा डिज़ाइन के मामले में तो बहुत स्टाइलिश है, स्पोर्टी डिज़ाइन लैंग्वेज है। अब कलर ऑप्शंस तो रिवील नहीं हुए और कितना और अपडेट किया गया है वो भी रिवील नहीं हुआ है बेसिकली, क्योंकि कार अभी भी कवर्ड है उसमें पूरी जो है यहाँ पर शोकेस तो तभी होगी जब अनवील्ड होगी। लेकिन अगर मैं बात करता हूँ फर्दर तो आपको जो है रीडिज़ाइन एलॉय व्हील्स भी देखने को मिलेंगे, जो कि अमेजिंग पार्ट होने वाला है। तो डिज़ाइन में इतना ही चेंज रखा जाएगा, कुछ बहुत बड़ा चेंज नहीं होगा। लाइक the Baleno को मिला है वो न्यू जनरेशन मॉडल है, that's why उस पर चेंज इतना है। अब बात करते हैं about the next point, well कि आपको इंटीरियर में क्या क्या अपडेट्स देखने को मिलेगा। वेल इंटीरियर में तो अपडेट है डेफिनेटली, नो डाउट इंटीरियर में अपडेट है, बट वो फीचर में ज़्यादा ही अपडेट है। इंटीरियर की बात करता हूँ, थोड़ा सा बेटर आपको अब देखने को मिलेगा इंटीरियर कि मारुति सुजुकी ने जो अपना स्टैंडर्ड अबव किया है ना, लाइक स्टैंडर्ड उनका जो है कार्स का थोड़ा सा कहीं ना कहीं फीकापन जो है, मैं ओपनली कहता हूँ कि कहीं ना कहीं उनकी कार फीकी लगती है। बट अब जो है बलेनो को देखने के बाद I think so कि मारुति सुजुकी इम्प्रोवाइज़ कर रहा है एंड अब जो है स्टैंडर्ड अपना जो है बढ़ा रहा है, ना सिर्फ नेक्सा पर बल्कि अब जो है न्यू जो अरीना की कार्स है उस पर भी आपको अपडेट्स देखने को मिलेंगे। अब जैसे कि एर्टिगा में आने वाला है, XL6 में आने वाला है, यहाँ पे बात करते हैं तो ब्रेजा में देखने को मिलेगा। सो आपको वही डुअल टोन डैशबोर्ड देखने को मिलेगा with the 3D sculpted design language. And even मैं बात करता हूँ तो सिलेरियो में भी आपको कुछ ऐसा ही देखने को मिलेगा। तो वो चीज़ें हैं। अब बात करते हैं फर्दर तो वही आपको जो है यहाँ पे स्टीयरिंग व्हील देखने को मिलेगा, जो कि मल्टी फंक्शनिंग स्टीयरिंग व्हील है। डिज़ाइन कहीं ना कहीं बोरो किया जाएगा from the Swift, like Baleno में जो मिला है स्टीयरिंग, वही कुछ इसमें भी देखने को मिल सकता है। वेल इंटीरियर में यही सब है। आपको new fabric leatherette stitching upholstery जो है उसमें न्यू स्टिचिंग देखने को मिल सकती है और ओवरऑल कलर स्कीम का जो है माइनर चेंजेस कर सकती है। बट जो मेन अपडेट है वो है फीचर से रिलेटेड, जो कि हमारा थर्ड पॉइंट है। वेल फीचर में सबसे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी पॉइंट है, क्योंकि इतना जो एक्सटीरियर इंटीरियर उतना बड़ा अपडेट नहीं है, लेकिन जो फीचर है उसमें सबसे पहले बात करते हैं कि लेटेस्ट जो अभी स्पॉट की गई है मारुति सुजुकी ब्रेजा, उसमें आपको क्या क्या चीज़ें देखने को मिली हैं वो मैं बताता हूँ। तो सबसे पहला 9 इंचेस का आपको टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने को मिलेगा with the smart play pro plus, जो कि बलेनो में भी देखने को मिला है एंड वो इसमें भी मिलेगा। साथ में वायरलेस एंड्रॉयड ऑटो देखने को मिलेगा, एप्पल कारप्ले भी वायरलेस देखने को मिलेगा, जो कि एक अमेजिंग पार्ट है। फुल्ली डिजिटल आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिल सकता है। अगर ऐसा नहीं मिला फुल्ली डिजिटल तो अपडेटेड इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर तो डेफिनेटली देखने को मिलेगा। फर्दर बात करता हूँ तो wireless charger, automatic climate control, automated AC unit आपको देखने को मिलेगा। Then फीचर्स की बात करते हैं तो मे बी आपको जो है इलेक्ट्रिक सनरूफ देखने को मिलेगा जो कि फैक्ट्री फिटेड आएगा। The best point, factory fitted होगा। साथ ही साथ आपको जो है यहाँ पे देखने को मिलेगा ये टॉप एंड ट्रिम्स में सनरूफ तो टॉप एंड ट्रिम में ही देखने को मिलता है बेसिकली, वो सब जानते हैं। तो ये सारी चीज़ें फीचर्स में आपको डेफिनेटली देखने को मिलेंगी। और बात करता हूँ तो मारुति सुजुकी का बहुत अच्छा कनेक्टेड कार टैग, जो कि शायद ही बलेनो से ही स्टार्ट हुआ ये कनेक्शन कि आपको इतना सब कुछ देखने को मिलेगा इन the feature, वो तो अब बहुत अच्छी बात हो गई। फिर बात करता हूँ इन the safety. Safety में डेफिनेटली 6 एयरबैग्स देखने को मिलेंगे, डेफिनेटली आपको 6 एयरबैग्स देखने को मिलेंगे। और ये सेफ्टी वाला जो पॉइंट है फोर्थ पॉइंट है, क्योंकि इसमें और भी कुछ बातें छुपी हुई हैं। Then electronic stability programme आपको देखने को मिलेगा, यानी ESP, ABS with EBD होगा। ऑटोमेटिक के साथ जो है आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे हील असिस्ट। और फर्दर बात करता हूँ 360 डिग्री व्यू कैमरा भी आपको देखने को मिलेगा, जो कि बहुत अच्छा पार्ट है इसका। एंड अगर मैं बात करता हूँ तो कुछ बहुत सारे सेगमेंट फर्स्ट फीचर्स हो सकते हैं इसमें से। सो अब वो क्या क्या है वो अभी तक रिवील नहीं हुए, बट जितना हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि बलेनो में जब मारुति ने ये दिया है, मारुति सुजुकी ने, तो वो डेफिनेटली ब्रेजा में भी देंगे। ये तो चीज़ें हो गई हमारी। Then further बात करता हूँ, वेल अगर कोई भी अपडेट आता है तो वो तो मैं कंफर्मेशन आती है वो तो डेफिनेटली आपको वेबसाइट पे पहले वीडियो से देखने को मिलेगा, तो उधर भी आप फॉलो कर सकते हैं। तो अगर आप वेट कर रहे हैं ना ब्रेजा के लिए, डेफिनेटली कुछ दिन और रुक जाइए, कुछ मंथ और रुक जाइए, क्योंकि ये वैल्यू फॉर मनी रहेगी। और अब बात करते हैं फर्दर the fifth point की। फिफ्थ पॉइंट में आता है फिफ्थ पॉइंट पे चलने से पहले मैंने सेफ्टी में और कुछ नहीं बताया। हाँ, ये बता देता हूँ कि सुजुकी के सी प्लेटफॉर्म पे बेस्ड होगी, जो कि ग्लोबल का सी प्लेटफॉर्म है, ग्लोबल मार्केट का। एंड इस पे बेस्ड होने की वजह से इसकी सेफ्टी में जो है, बिल्ड में जो है थोड़ी सी बेटर क्वालिटी आई है। अब बिल्ड से आप ये मत सोचिएगा सिर्फ फीचर्स अच्छे हैं तो बिल्ड अच्छी है, नहीं। जो जर्क है ना, मैंने बलेनो में चेक किया था, जो डोर क्लोज होने का साउंड है, उसी के साथ साथ मैंने सिलेरियो में दोनों को on the same day check किया था, तो सिलेरियो में कहीं ना कहीं वो डोर बहुत लाइट लग रहा था, बट थोड़ा सा कहीं ना कहीं बेटर था मुझे जो फील हुआ in the on the Baleno. Well अब फर्दर बात करते हैं तो ब्रेजा में भी ऐसा ही कुछ अपडेट आपको देखने को मिलेगा। जो थिन शीट है ना इसकी यूज़ की गई, वो थोड़ी सी और ज़्यादा थिकर की जाएगी। अब देखते कितने परसेंट से होगी वो भी देखने वाली बात है। अब बात करते हैं फिफ्थ पॉइंट की, तो इंजन की। वेल 1.5 लीटर का जो है आपको के सीरीज़ का इंजन देखने को मिलेगा। ऑब्वियसली वो आ सकता है विद the SVHS जो टेक्नोलॉजी है, SVHS technology for the hybrid system. So hybrid technology भी देखने को मिल सकती है। इस पर कोई कंफर्मेशन नहीं है और ना ही पावर आउटपुट्स रिवील्ड की गई है, बट 1.5 लीटर का यूनिट देखने को मिलेगा। मे बी थोड़ी बहुत रीट्यूनिंग करके थोड़ा सा पावरफुल इंजन हो जाए।
हाँ, अब इंजन में पावर ट्रेन से रिलेटेड एक बहुत बड़ा अपडेट है कि जो 4 स्पीड का automatic torque converter gear box था उसे रिप्लेस करेगा the 6 speed automatic torque converter gear box. That is an amazing news, क्योंकि 6 स्पीड का एक गियर बॉक्स मारुति सुजुकी अरीना बहुत अमेजिंग बात है। तो अब ओवरऑल कंक्लूजन क्या होता है, क्या आप वेट कर रहे हैं तो value for money है, डेफिनेटली वैल्यू फॉर मनी है। प्राइजेस की बात करता हूँ, डेफिनेटली थोड़ी सी तो हाइकअप पे जाएगी, 7.5 लाख से स्टार्ट हो सकती है, जा सकती है 10 या 10.5 लाख तक की एक्स शोरूम प्राइस इंडिया जाएगी। अब कितना बड़ा अपडेट आता है वो देखने वाली बात होगी, लेकिन अभी सो 7, 7.5 इतनी प्राइसेस एक्सपेक्ट की जा रही है। और फर्दर बात करता हूँ तो लॉन्च की बात करते हैं तो अभी तक कोई भी कंफर्मेशन नहीं है ऑन the launch, लेकिन फिर भी हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि मे बी इन अगस्त तक जो है लॉन्च हो जाएगी इन इंडिया। सो ये थी हमारी आज की वीडियो। डाउट है Consultancy Service का यूज़ करें, और बाकी अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो क्लिक करते हैं on the like button and share this video to all friends, and please guys click on the red subscribe button and press the bell icon so that my next update on the Brezza तो उसे आप मिस आउट ना करें। So thanks for watching this video guys. आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then good bye.